Hello friends, welcome to Meridian Overseas. Friends, जब भी आप एक budget friendly study option search करते हैं तो सबसे पहले आपके माइंड में जो नेम क्लिक करता है वो करता है यूरोप का। यूरोप एक ऐसा कॉन्टिनेंट है यहाँ पर काफ़ी सारी कंट्रीज़ हैं जहाँ पर आपको आपके बजट फ्रेंडली स्टडी के ऑप्शंस मिल जाते हैं जो कि प्योरली टॉट इन इंग्लिश होते हैं। प्लस स्टूडेंट्स आपके पास यहाँ पर जो कॉस्ट ऑफ लिविंग होता है वो भी काफ़ी ज़्यादा बजट फ्रेंडली होता है। तो आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप ऐसी कौन सी थ्री कंट्रीज़ को यूरोप में कंसिडर कर सकते हैं आपके हायर स्टडीज़ के लिए, जहाँ पर कि आपकी जो कॉस्ट ऑफ लिविंग और जो कॉस्ट ऑफ स्टडी है वो काफ़ी कम रहने वाली है as compare to other non European countries. तो फ्रेंड्स उसमें सबसे थर्ड नंबर पे जो आता है, थर्ड नंबर पे आता है आपका लाटविया। लाटविया में यूजुअली जो आपकी यूनिवर्सिटी की ट्यूशन फ़ी होती है वो ट्यूशन फ़ी आपकी थ्री थाउजेंड यूरो से फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड यूरोस तक रहती है। प्लस यहाँ पर जो कॉस्ट ऑफ लिविंग रहती है वो अराउंड फाइव थाउजेंड यूरो से सिक्स थाउजेंड यूरोस तक की कॉस्ट ऑफ लिविंग रहती है। प्लस यहाँ पर जब आप वीज़ा के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको जो शो मनी दिखाना होता है वो अराउंड टेन लैक्स का शो मनी रिक्वायर्ड होता है और जो एवरेज आपका टाइम ड्यूरेशन है शो मनी का वो थ्री मंथ्स का होता है। फ्रेंड्स वहीं सेकंड नंबर पे आता है पोलैंड। पोलैंड में आपका जो कॉस्ट ऑफ लिविंग होती है, कॉस्ट ऑफ लिविंग आपकी कंपैरेटिवली अदर यूरोपियन कंट्रीज से काफ़ी कम होती है। यहाँ पर जो कॉस्ट ऑफ लिविंग होती है वो कॉस्ट ऑफ लिविंग आपकी थ्री हंड्रेड यूरो से लेकर के फोर हंड्रेड यूरोज़ और फाइव हंड्रेड यूरोज़ तक होती है। अगर हम एनुअली बात करते हैं तो ये जो एनुअल कॉस्ट ऑफ लिविंग है आपकी फोर थाउजेंड यूरो से फाइव थाउजेंड यूरोज़ तक की ही आती है। प्लस यहाँ पर जो ट्यूशन फ़ी रहती है वो ट्यूशन फ़ी अराउंड ट्वेंटी फाइव हंड्रेड यूरो से लेकर के फोर थाउजेंड यूरोज़ तक ट्यूशन फ़ी की कॉस्टिंग आती है। यहाँ पर जो प्रोग्राम्स रहते हैं वो टॉट इन इंग्लिश होते हैं। यहाँ पर आपको एज सच पॉलिश लैंग्वेज की इनिशियली रिक्वायरमेंट नहीं होती, लेकिन आप फर्दर अगर सेटल डाउन के ऑप्शंस देख रहे हैं तो ऑब्वियसली आपको पॉलिश लैंग्वेज की रिक्वायरमेंट यहाँ पर रहने वाली है। यहाँ पर आपके पास जॉब के भी एम्पल अपॉर्चुनिटीज़ रहती है। प्लस आप यहाँ पर आपको शेंगेन वीज़ा मिलता है। शेंगेन वीज़ा फ्रेंड्स आपको नॉर्मली जो यूरोपियन यूनियन में कंट्रीज़ आती हैं वहाँ पर आपको शेंगेन वीज़ा मिलता है, जिससे कि आप 27 कंट्रीज़ में ट्रैवल कर सकते हैं और उन्हें एक्सप्लोर कर सकते हैं। फ्रेंड्स फर्स्ट नंबर पे ऑब्वियसली आता है इटली। यहाँ पर आप अपना overall studies totally free of cost कर सकते हैं। फ्रेंड्स यूजुअली इटली में जो कॉस्ट ऑफ लिविंग आता है वो आपका सिक्स थाउजेंड यूरोज़ के करीब आता है ऑन अ ईयर बेसिस पे, और यहाँ पर जो ट्यूशन फ़ी आता है वो tuition fee on an average three hundred euros से फोर थाउजेंड यूरोज़ के आसपास आता है। लेकिन फ्रेंड्स इटली आपको हंड्रेड परसेंट स्कॉलरशिप अपॉर्चुनिटी देती है, जहाँ पर आपका ट्यूशन फ़ी पूरा वेव्ड ऑफ हो जाता है, आपको सिर्फ रीजनल टैक्सेस पे करने रहते हैं। प्लस आपको आपके कॉस्ट ऑफ लिविंग को अकोमोडेट करने के लिए भी आपको वहाँ से फाइनेंशियल एड भी मिलता है। वो फाइनेंशियल एड जो होता है वो usually seven thousand euros per year basis पे मिलता है। तो अगर आप बैचलर्स के लिए जा रहे हैं तो वहाँ पर आपको ट्वेंटी वन थाउजेंड यूरोस तक का फाइनेंशियल एड मिल सकता है, और वहीं अगर आप मास्टर्स के लिए जा रहे हैं तो फोर्टीन थाउजेंड यूरोस तक का आपको फाइनेंशियल एड मिल सकता है। साथ में फ्रेंड्स आपके पास फ्री ऑफ कॉस्ट अकोमोडेशन की भी अपॉर्चुनिटी रहती है।
यहाँ पर अकोमोडेशन कंडीशनल रहती है, डिपेंड करती है अवेलेबिलिटी पे। तो यहाँ पर आपके पास ये थ्री ऑप्शंस हैं जो सबसे ज़्यादा इकोनॉमिक ऑप्शन है। प्लस यहाँ पर जो आपको आपका स्टडी मिलने वाली है, हायर स्टडीज़, वो टॉप नॉच यूनिवर्सिटीज़ से मिलने वाली है। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि फ्रेंड्स, इटली, पोलैंड और लाटविया में कई सारी यूनिवर्सिटीज़ ऐसी हैं जो वर्ल्ड रैंकिंग में काफ़ी अच्छी रैंकिंग में आती हैं। प्लस उनका जो इंफ्रास्ट्रक्चर है वो काफ़ी रिनोन्ड इंफ्रास्ट्रक्चर है। प्लस यहाँ पर जो डिग्री आप लोगों को मिलने वाली है वो वर्ल्ड वाइड आपकी एक्सेप्टेबल डिग्री है। बैचलर्स यूजुअली थ्री इयर्स और थ्री पॉइंट फाइव ईयर्स का होता है। वहीं अगर आप मास्टर्स में जाते हैं तो मास्टर्स यूजुअली टू इयर्स का होता है। और यहाँ पर आपको P S W twelve month से लेकर के टू इयर्स तक का पी एस डब्ल्यू भी आप अचीव कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थे कुछ तीन ऑप्शंस आपके लिए जिसमें कि आप यूजुअली अगर अपना हायर स्टडीज़ का प्लान कर रहे हैं तो यहाँ पर आप ये तीनों कंट्रीज़ एक्सप्लोर कर सकते हैं। फ्रेंड्स, साथ में अगर आप चाहते हैं कि आपका इन तीनों कंट्रीज़ में आपको कंट्री चूज़ करने के लिए मेरिडियन आपकी हेल्प करे तो obviously we are always there for you. आपको क्या करना है, आपको अपना जो बेसिक आपका अपडेटेड सीवी है वो हमारे साथ शेयर करना है। यहाँ पर हम आपको सजेस्ट करेंगे कि आप किस कंट्री में जा सकते हैं और आपकी जो प्रोफाइल है वो किस कोर्स के लिए ज़्यादा प्रेफरेबल है। प्लस यहाँ पर हम आपको और भी जो रिलेटेड यूनिवर्सिटीज़ के ऑप्शंस होंगे वो आपको प्रोवाइड कराएंगे, जिससे कि आप अपना हायर स्टडीज़ का जो इवेल्युएशन है वो एक ईजी वे में कर पाएँ और आप अपने लिए जो भी बेस्ट यूनिवर्सिटी है, बेस्ट कंट्री है वो चूज़ कर पाएँ। फ्रेंड्स, ऐसी लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन पाने के लिए चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन प्रेस करिए। See in the next video. Thank you.